अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज हम चैप्टर नंबर सिक्स के सॉरी चैप्टर नंबर सेवेंथ के part 2 स्टार्ट कर रहे हैं। Terms of HTML. All HTML documents contain tags and content that make the body of web pages. HTML में हम टैग यूज़ करके हम उसमें अपना वेब पेजेस जो है वो वगैरह बनाते हैं। A tag is an HTML comment that control the format of the page or document. वो जो वहाँ पर टैग्स है HTML comments का, वो उन फॉर्मेट्स को कंट्रोल करते हैं और उन पेजेस को, डॉक्यूमेंट्स को। Every tags has attribute our important properties. हर एक टैग्स जो है वो इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज़ जो है वो देते हैं। HTML tag. Tag is an element which instruct with the web browser what to display and how to display. Tag जो है एक एलिमेंट इंस्ट्रक्ट है जो कि हमारे वेब ब्राउज़र्स को किस तरह डिस्प्ले करना है और, और ये डिस्प्ले क्या है, ठीक है, कैसे करना है और कैसे करना है और क्या करते हैं वो सब देते हैं, ठीक है। टैग हमें इसलिए यूज़ करते हैं कि ताकि हमें जो हमने वहाँ पे जो भी चीज़ें बनाए हैं उनको डिस्प्ले करना, उनको किस तरह डिस्प्ले करना है, उनको कैसे डिस्प्ले करना है। We use various attributes in the text that contain additional information like formatting effects, colors, etc. हम ये टैग्स जो है वो हम यूज़ करते हैं अलग-अलग चीज़ों के लिए ताकि हम हमारे वहाँ पे इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन हो या कोई फॉर्मेटिंग हो, उनमें कोई इफेक्ट डालना हो या कोई कलर्स डालना हो उनके लिए, ठीक है। The HTML tags include and symbols on both sides of the tag comment. HTML tags include होता है symbols और both sides में और tag comments. There are two kinds of HTML tags. HTML tags की दो kinds हैं। एक कंटेनर टैग्स है, also called it non empty, इसे हम नॉन एम्प्टी टैग भी कहते हैं। एक है एम्प्टी टैग, ठीक है, ये दो टैग्स हैं।
Container tags और नॉन एम्प्टी टैग्स, ये क्या है? This tags which bracket our container text और other tag element are called container tags. ये वो टैग है जैसे कि हम कोई ब्रैकेट लिखते हो, ठीक है, टेक्स्ट के बीच पहले हमने ब्रैकेट स्टार्ट किया, फिर उसके बाद उसमें टेक्स्ट लिखा, फिर ब्रैकेट क्लोज वगैरह, उसके लिए तो उसे क्या कहते हैं? कंटेनर टैग कहते हैं। This consents of text as started, जैसे कि ये टेक्स्ट दो टैग्स है, जैसे कि स्टार्टेड में जैसे कि एक है ये, ये टैक्स, ये टैग, ये आपने ब्रैकेट लगाया, फिर ये टैक्स लिख लिया, ठीक है। एस स्लैश एक जो है हम ब्रैकेट में स्लैश का यूज़ करते हैं बिफोर द कमेंट, कमेंट से पहले हम यहाँ पे स्लैश का यूज़ भी करते हैं। एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ब्रैकेट लिखा, यहाँ पे आपने जो भी लिखना है टाइटल लिखा, फिर स्टार्ट टैग, ठीक है, टैग जो है वो स्टार्ट करना है, H T M L document, फिर नीचे टेक्स्ट, फिर टाइटल स्लैश लिख के टाइटल, फिर एंड टैग, ठीक है। अब empty tag, this these are stand alone and do not contain text over any other tag elements. यहाँ पे कोई कंटेनर टैग टेक्स्ट जो है वो नहीं होता है बाकी टेक्स्ट एलिमेंट्स की तरह, ठीक है। An empty tag functions is stand alone with alone element with an HTML document and thus does not contain any bracket over anything else. यहाँ पे एम्प्टी टैग का कोई फंक्शंस एलिमेंट्स किसके साथ एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स के साथ thus does not contain, कोई इसमें कंटेंट नहीं होता है एनी ब्रैकेट या कोई ब्रैकेट, कोई भी ब्रैकेट हो, एनीथिंग एल्स जो भी है, ठीक है। हम्म, जैसे कि बी आर लिखा है, फिर ब्रेक लिखा है, एक्सेट्रा लिखा है एग्जांपल। अब attribute, some tags have special attributes, कुछ टैग्स के लिए स्पेशल एट्रीब्यूट्स होता है। They provide various options for the next content, वो अलग-अलग, अम, ऑप्शन जो है वो प्रोवाइड करते हैं कंटेंट टैग्स के लिए। Attributes are written within angular bracket, attributes हम, अ, एंगुलर ब्रैकेट्स में लिखते हैं। A space is provided within two attributes which are written one after another. ये जो है वो एक स्पेस जो है प्रोवाइड करते हैं दो एट्रीब्यूट्स में, क्योंकि हम लिखते हैं, अ, रिटर्न वन आफ्टर अनदर, लिखने के बाद जो है, ठीक है, दूसरे में लिखने के बाद। अब यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं आप, फॉन्ट साइज, फिर कलर 14 कलर लिखा है, ब्लू लिखा है, हेयर साइज साइज लिखा है, कलर लिखा है, ठीक है। इस तरह से इन्होंने ये एग्जांपल दिया हुआ है आपको।
अब वैल्यू एट्रीब्यूट्स में है वैल्यूज़, एट्रीब्यूट वैल्यूज़ होता है। Most of the attributes have defined such as value will be accepted by only that attribute. कुछ जो है वो उस एट्रीब्यूट्स को, कुछ वैल्यूज़ को डिफाइन करते हैं, उसके बाद उसको एक्सेप्ट करते हैं एट्रीब्यूट में, ठीक है। Example font size equal to 14, ठीक है। ये इन्होंने वैल्यू का एग्जाम्पल लिखा है। वैल्यू इन्होंने कितना लिखा हुआ है, 14 लिखा है। हेयर 14 इज़ द वैल्यू, यहाँ पे 14 जो है वो वैल्यू है of the size attribute of the font tag. और यहाँ पे फॉन्ट जो है वो साइज, ठीक है, एट्रीब्यूट है फॉन्ट टैग। अब nesting tags, when you use tags within some another tags then it is called nesting tags. जब आप वहाँ पे कोई टैग्स जो है वो यूज़ करते हैं बाकी टैग्स में तो उसे क्या कहते हैं, नेस्टिंग टैग्स कहते हैं। Nesting tags are those tags that are affected completely paragraph of text. Nesting tags वो टैग्स है जो कि आप, अ, पूरे पैराग्राफ को कंप्लीट करने के बाद वहाँ पे कुछ इफेक्ट्स, उम, डालते हो। They can have tag which affect only individual letter on words. और वहाँ पर टैग्स जो है वो इंडिविजुअली किसी एक पे जब एक लेटर या वर्ड्स पे इफेक्ट्स होते हैं तो डालना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एग्जांपल इन्होंने इस तरह से लिखा है, हेड लिखा है, टाइटल लिखा है, फिर एच टी एम एल डॉक्यूमेंट, फिर टाइटल, फिर हेड, ठीक है। आप space between text, many space can be given between text in H T M L. बहुत सारे स्पेस है एच टी एम में, वहाँ पे उनके बीच में एच टी एम एल टेक्स्ट के उनके बीच में दिया हुआ है। We can use this space at the time of writing an H T M L document. हम ये स्पेस जो है हम कब यूज़ करते हैं, जब हम वहाँ पे एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स में कुछ जब लिखते हैं तो। If unnecessary extra space are use browser automatically ignore them. और अननेसेसरी जो एक्स्ट्रा स्पेसेस चीज़ें है वो जब वहाँ पे यूज़ होता है तो वो ऑटोमेटिकली ब्राउज़र्स जो है उनको इग्नोर करते हैं। Inverted commas, straight inverted commas, यहाँ पे कुछ इन्वर्टेड कॉमास है, are use to enclose value in H T M L.
ये एच टी एम एल में जो वैल्यूज़ हैं उनको अनक्लोज करने के लिए यूज़ होता है। The commonly use curly inverted commas, और यहाँ पे कॉमनली जो यूज़ है curly commas inverted commas are not in this case. इस केस में कोई जो है वो इस तरह के कॉमास यूज़ नहीं, नहीं होता है, ठीक है। ये कॉमास यहाँ पे देख सकते हैं और ये जो कर्ली कॉमास है वो इन यहाँ पे इन, इन, किसी इन केस में कोई केस हो उसमें हम यूज़ इसको नहीं करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिया हुआ है, एग्जाम्पल्स साथ में दिया हुआ है, तो आप लोगों को एग्जाम्पल देख के ये समझ आ जाएगा। जब आप कंप्यूटर पे प्रैक्टिकली जब आपको करना है तो आपने टैग का यूज़ करना है, तो टैग का यूज़ करोगे तो आप जब वहाँ पे इनपुट डालोगे तो आपको आउटपुट मिल जाएगा। उसी तरह से आपको समझ आएगा कि ये चीज़ क्या है और किस तरह यूज़ होता है, ठीक है। इस तरह से आपको पता चल जाएगा जब आप इनको प्रैक्टिकली आप यूज़ करोगे, ठीक है। आज का टॉपिक यहीं तक, इन्वर्टेड कॉमास तक। कल हम दूसरा टॉपिक जो है वो स्टार्ट करेंगे। खुदा हाफिज़।